Today is twenty fifth October Tuesday, और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपका आज का लाइफ पर्पस क्या होगा। दूसरा कि आपने कल 24 अक्टूबर मंडे को एक फुल टेस्ट दिया था, उसका पूरा मैं एनालाइज करूंगा जिस भी बच्चे ने अपने मार्क्स अपलोड किए हैं कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर, और मैं बताऊंगा कि अगर आपके रीजनिंग में मार्क्स इतने आ रहे हैं तो आपको अभी क्या करना चाहिए अगले 20 दिन, या फिर टेक्निकल में अगर जो आपके मार्क्स इन मार्क्स के बीच में आ रहे हैं, 50 से कम आ रहे हैं, 60 से ज़्यादा आ रहे हैं, तो आपको क्या करना चाहिए। एक थंब रूल मैं दूंगा ताकि अगले 20 दिन तक आप उस तरह से पढ़ाई करके अपने मार्क्स इंक्रीज़ कर सको। तीसरा, जो मैंने एक पोल कंडक्ट कराया था उसके अंदर मैंने पूछा था कि आपको डेली स्केड्यूल वीडियो जो मैं डेली बनाता हूँ, पिछले 85 डेज़ से मैं बना रहा हूँ, वैसा ही आपको अगले 10 दिन भी चाहिए या फिर मैं सिर्फ एक वीडियो बना दूँ 10 दिन के स्केड्यूल के लिए, आप वो आपके लिए बेटर रहेगा। तो इसके लिए मैंने पोल कंडक्ट कराया था, उसके रिजल्ट्स देखेंगे और देखेंगे कि आगे क्या करना सही रहेगा। और चौथा, क्वेरीज़ जो आपकी पिछली वीडियोस के ऊपर आई थी, तो आपकी कुछ क्वेरीज़, इंपॉर्टेंट क्वेरीज़ वो भी लेंगे। तो, अ, तो हम आज की वीडियो में बिल्कुल इसी सीक्वेंस में चलेंगे। पहले लाइफ पर्पस, दूसरे नंबर पे फुल टेस्ट का एनालिसिस, तीसरे नंबर पे पोल और चौथे नंबर पे क्वेरीज। तो सबसे पहले देखते हैं आज का आपका लाइफ पर्पस क्या होना चाहिए। मतलब 25 अक्टूबर ट्यूसडे को आज आपको सुबह से शाम तक क्या-क्या चीज़ें कंप्लीट करनी है ताकि आपका sscje 2022 में सिलेक्शन हो सके। तो स्टार्ट करते हैं आज के लाइफ पर्पस के साथ। आज आपको रीजनिंग में एक घंटा देना है। ऑल्दो अभी जब मैं फुल टेस्ट का एनालिसिस करूंगा उसमें आपको बताऊंगा कि अगर आपके मार्क्स इतने आ रहे हैं तो शायद आपको 2 घंटे भी पढ़ना पड़, पड़ सकता है, लेकिन एक जनरल सिनेरियो के अंदर आपको ये चीज़ें तो करनी ही है। तो रीजनिंग में आपको 1 घंटा डेली पढ़ना ही है। जीके आपको 1 से 1.5 घंटा पढ़ना है। करंट अफेयर आपको 30 मिनट से 45 मिनट्स पढ़ने हैं। आप जो करंट अफेयर है जनवरी से अक्टूबर स्टार्टिंग तक का भी कंप्लीट कर सकते हो, वो भी काफ़ी रहेगा। और टेक्निकल में आज आपको टेक्निकल पैकेज करना है। तो सर जीके से स्टार्ट करते हैं। जीके में आज आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और इकोनॉमिक्स करनी है। फिजिक्स का आपको प्रॉपर्टीज़ ऑफ मैटर वाला चैप्टर कंप्लीट करना है। केमिस्ट्री के अंदर आपको बेसिक्स जो चैप्टर है ब्लैक बुक के अंदर, ये सभी ब्लैक बुक से ही मैं दे रहा हूँ, ठीक है। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। बायोलॉजी में आपको क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स पढ़ना है और इकोनॉमिक्स में आपको नेशनल इनकम एंड जीडीपी करना है। करंट अफेयर आपको 30 मिनट से 45 मिनट्स पढ़ना है। तो करंट अफेयर में आप नोबेल प्राइज़ 2022 ये देख लेंगे, आपको कौन-कौन किस-किस को मिला है Nobel prize, plus recent appointments जो हुई है, ठीक है, कौन क्या मिनिस्टर बना है, अभी प्रेसिडेंट बनी है तो नए स्पीकर्स बने हैं, उन सबको आप देख सकते हो और उन सबको आप याद करोगे करंट अफेयर के अंदर। टेक्निकल पैकेज के अंदर आप थर्टीथ अक्टूबर 2020 मॉर्निंग शिफ्ट वाला sscje का पीवाईक्यू करोगे।
करने का तरीका, टेस्ट बुक ऐप के ऊपर आप जाओगे, उसके बाद ये वाला ये वाला टेस्ट आप उस वहाँ पे खोलोगे, PREVIOUSYEARPAPERS, उसको सबमिट कर दोगे। सबमिट करने के बाद आप पहले क्वेश्चन से हंड्रेड क्वेश्चन तक जाओगे और हर क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखोगे। पहले तो अटैम्प्ट खुद से करोगे, उसके बाद उसका सॉल्यूशन देखोगे और उसको नोट डाउन करोगे अगर आपको नहीं आता है तो। और जैसा कि मैंने बताया था, अभी टाइम कम है, अगर चालीस परसेंट से ज़्यादा बच्चे किसी क्वेश्चन का आंसर सही दिए हैं तो आपको वो क्वेश्चन आना चाहिए, आप उसको क्वेश्चन को करोगे। और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जिनका आंसर सिर्फ दस परसेंट के बच्चे ही दे पाए होंगे, तो उनको बिल्कुल छोड़ देना, बस उनका आंसर याद कर लेना। बिल्कुल इस सिनेरियो में आपको चलना है, इस हिसाब से आपको चलना है, ताकि आपका टाइम भी कम वेस्ट हो और आप ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें कर पाओ। और इस टेक्निकल पैकेज का जो पर्पज़ रहता है वो ये रहता है कि आपके सभी चौदह पंद्रह जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सब रिवाइज़ हो जाएं एक बारी में, प्लस आपकी एक अप्रोच बनी रहे कि एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस आते हैं वो कैसे आते हैं। जब आप पर्टिकुलर किसी सब्जेक्ट के पर्टिकुलर किसी चैप्टर के सभी PREVIOUSYEAR क्वेश्चन करते हो तो आपको बुक से याद हो जाते हैं कि हाँ इसका आंसर ये है, इसका आंसर याद है, ये है। लेकिन जब रैंडमली आपसे वो पूछे जाते हैं क्वेश्चन एक PREVIOUSYEARPAPER की फॉर्म में, तब आप उनको अगर आपको सही से याद नहीं है तो आप गलत कर सकते हो, इसलिए ये वाली अप्रोच बनाई गई है। सो, आज का पर्पज़ आपका यही सब रहेगा जो मैंने अभी बताया। नेक्स्ट पे चलते हैं। वीडियो का सेकंड पार्ट है FULL TEST ANALYSIS। इन बच्चों ने अपना फुल टेस्ट दिया था, शुरू से अब तक दस, दस नहीं ग्यारह टेस्ट हो चुके हैं और सभी बच्चे अपना फुल टेस्ट दे के मार्क्स अपलोड करते हैं। इस बार थोड़े कम बच्चों ने दिया, मे बी एग्ज़ाम की टेंशन या दिवाली है उसकी वजह से हो सकता है, लेकिन इन बच्चों को मैं कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा, आप लोग एक कदम और अपने सिलेक्शन की तरफ बढ़ चुके हो। तो ये सब मार्क्स आप लोगों के आए हैं, ये जो आप लोगों ने अपलोड किए हैं, ठीक है। तो मैं अब एनालिसिस करके बताता हूँ कि अगर आपके इतने कितने मार्क्स आ रहे हैं तो आपको कितना कुछ करना चाहिए। ओवरऑल बाईस बच्चों ने मार्क्स दिए थे, मतलब बाईस बच्चों ने टेस्ट दिया था, तेईस बच्चों ने दिया था, लेकिन एक बच्चे ने सिर्फ अपने मार्क्स लिखे थे तो मैं उसको एनालाइज नहीं कर पाऊँगा। तो इन बाईस बच्चों के हिसाब से आठ सौ छब्बीस मार्क्स टेक्निकल में आए, जिसकी वजह से आठ सौ छब्बीस तो नहीं समझ में आएगा। आप देखो तो रीजनिंग के अंदर छत्तीस मार्क्स एवरेज आ रहे हैं बच्चों के, जो कि एक बड़ा अच्छा स्कोर है। जीके के अंदर आपके नाइनटीन एवरेज आ रहे हैं सभी बच्चों के मार्क्स मिला के, जो कि एक्सपेक्टेड है, इतना ही आएगा। और जो टेक्निकल है, टेक्निकल में अड़तालीस मार्क्स आ रहे हैं, इतने नहीं आने चाहिए, इससे काफ़ी ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि जो आपका मेंस है, सेकंड स्टेज जो है वो पूरी टेक्निकल ही है। लेकिन अभी आपको ज़्यादा मेंस के बारे में नहीं सोचना है, अभी आपका सिर्फ एक लक्ष्य होना चाहिए कि किसी भी तरह आपको बस प्री क्वालिफाई करना है। सबसे पहला एम आपका इतना होना चाहिए, किसी भी तरह प्री क्वालिफाई करना है। उसके बाद आपका एम ये होना चाहिए कि हाँ आप उसके बाद कितने मार्क्स ला सको आगे, ठीक है। तो आपके एवरेज देखे जाएँ तो एक सौ चार मार्क्स आपके एवरेज आ रहे हैं। तो अब मैं एक थंब रूल आपको दे देता हूँ रीजनिंग, जीके और टेक्निकल का।
तो रीजनिंग से स्टार्ट करते हैं कि अगर आपके 35 से 50 मार्क्स के बीच में आ रहे हैं तो आपको डेली एक घंटा रीजनिंग करना है। अब ये मत सोचना कि अगर आपके 50 मार्क्स आ रहे हैं, हर बार 50 मार्क्स आ रहे हैं तो आपको अब रीजनिंग करना ही नहीं है। बिल्कुल इस गलतफहमी में मत रहना। अगर अभी आपके 50 आ रहे हैं तो, और अगर जो आपकी प्रैक्टिस छूटी तो वहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि आपके 35 से नीचे चले जाए मार्क्स। टफ आ सकती है, काफ़ी चांसेस हैं, रीजनिंग काफ़ी टफ आ सकती है। तो इसलिए आपको अभी भी प्रैक्टिस में रहना है। ये बिल्कुल हार्ड मार्क्स हैं आपके, ये बिल्कुल लोयल मार्क्स हैं आपके, जो आपके आने ही हैं। तो अगर आपके 35 से 50 के बीच में भी आ रहे हैं तब भी आपको एक घंटा डेली रीजनिंग करना है, और सिर्फ क्वेश्चन सही करने के लिए नहीं करना है, आपको इसके अंदर टाइम भी अपना रिड्यूस करना है कि आप पैंतालीस, पैंतालीस मिनट तक ये 50 के 50 क्वेश्चन कर पाओ और सही कर पाओ। जिन बच्चों के 30 मार्क्स से कम आ रहे हैं रीजनिंग के अंदर तो उनको थोड़ा टाइम अपना बढ़ाना पड़ेगा। अब ये मत पूछने लगना कि 30 से 35 के बीच में आ रहा है तो कितना, ये ग्रे जोन है, इसमें आप डेढ़ घंटा भी दे सकते हो, एक घंटा भी दे सकते हो, दो घंटा भी दे सकते हो, वो आपकी मर्जी है। लेकिन अगर आपके 30 मार्क्स से कम आ रहे हैं तो आपको एक डेढ़ घंटे से दो घंटा तो देना पड़ेगा। थोड़ा और बढ़ा सकते हो, मान लो आपके लेस देन ट्वेंटी मार्क्स आ रहे हैं तो आप ढाई घंटा तक भी दे सकते हो, लेकिन इससे ऊपर मत जाना क्योंकि फिर आपको टेक्निकल में टाइम नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अगर जो लेस देन ट्वेंटी है तो तब भी दो घंटे तक रख लेना अपना अपना टाइम, ढाई घंटा फिर भी मत जाना क्योंकि टेक्निकल भी आपको पढ़ना है। ठीक है, तो आप डेढ़ से दो घंटा दे सकते हो अगर जो आपके तीस मार्क्स से कम आ रहे हैं। अब आते हैं जीके। तो जीके में जब हमने एवरेज देखा तो जीके में जो एवरेज था वो उन्नीस नंबर आया था अभी जब हमने फुल टेस्ट को एनालाइज किया, और ये बिल्कुल नॉर्मल है और एक्सपेक्टेड भी है क्योंकि जो टेस्ट बुक या फिर जो कोई भी टेस्ट सीरीज़ होती है वो चाहते हैं कि आपको नए से नए क्वेश्चन देखने को मिले। तो जो आप जो पढ़ते हो वो चीज़ नहीं देखने को मिलती तो मार्क्स कम अपने आप ही आते हैं। तो अभी आपको एज़ यूजुअल एक से डेढ़ घंटा जीके को देना है, जो मैं आपको डेली स्केड्यूल में बता ही रहा हूँ, या फिर मैं आपको अब टॉपिक्स बता दूंगा जैसा कि पोल का रिजल्ट आएगा। और आपको सभी बच्चों को कितने भी आपके मार्क्स आ रहे हैं एक से डेढ़ घंटा तो जीके अभी भी दे के चलना है, और करंट अफेयर में आपको थर्टी मिनट से फोर्टी फाइव मिनट्स अभी भी देना है। तो ये तो आपका एग्ज़ाम तक चलेगा, ये आपको देना ही देना है। ठीक है, अब अगर वहाँ एग्ज़ाम में भी सभी क्वेश्चन बिल्कुल बाहर के आ जाएंगे तो नॉर्मलाइजेशन के बाद आपके मार्क्स बढ़ जाएंगे अपने आप ही। ठीक है, लेकिन जब आप डेली इनको पढ़ोगे, सभी करंट अफेयर और जीके आप पढ़ोगे एक से डेढ़ घंटा डेली, तो आपका जो नॉर्मल होगा, मतलब जो बेसिक क्वेश्चन भी होंगे वो आप कर पाओगे, प्लस आपको एक एक्स्ट्रा नॉलेज होगी तो बहुत चांसेस होंगे कि आप वहाँ पे क्वेश्चन कर दो। तो ज़्यादा लोड नहीं लेना है। अगर जो आपके मार्क्स अभी जीके में कम आ रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल ये नॉर्मल सी चीज़ है। आप अभी आपका जो पर्पज़ है वो बस ये रहेगा कि एक से डेढ़ घंटा आप डेली जीके पढ़ते रहो, जो आपको बताया जा रहा है, plus current affair thirty minutes, ये आपको जनवरी से अक्टूबर तक के करने हैं। अब आते हैं टेक्निकल के ऊपर। अगर आपके टेक्निकल में पचपन मार्क्स से ज़्यादा आ रहे हैं तो बहुत अच्छा साइन है, चांसेस हैं बहुत आपके सिलेक्शन के, ठीक है। तो आपको क्या करना है, टेक्निकल पैकेज वाली अप्रोच यूज़ करनी है, क्योंकि इसके अंदर रिवीजन भी हो सकता हो जाता है, प्लस क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो जाती है, ठीक है। तो आपको टेक्निकल पैकेज वाली अप्रोच यूज़ करनी है, प्लस आपको डेली रिवीजन करना पड़ेगा। अब नया करना छोड़ दो बिल्कुल, नया अगर जो आपको करना भी है वो टेक्निकल पैकेज में आपका हो जाएगा, लेकिन नया अब आप तो कोई भी टॉपिक खुद से अब नहीं करोगे। आप तीन सब्जेक्ट रिवाइज़ करोगे रफली, ठीक है। कोई भी छोटे तीन सब्जेक्ट डेली रिवाइज करोगे, वो अपना स्केड्यूल बना लेना आप, ठीक है। डेली तीन सब्जेक्ट तो आपके आंखों के सामने जाने चाहिए, उसके फॉर्मूलेज, उसके क्वेश्चन, ठीक है। तो भले ही वो आधे घंटे में, एक घंटे में आप रिवाइज़ कर लो, लेकिन तीन सब्जेक्ट तो आपको रिवाइज़ करने ही हैं, ठीक है। ये पचपन से आपके पैंसठ तक आराम से पहुंच जाएंगे अगर जो आपको डेली रफ रफली आप रिवाइज़ करोगे तीन सब्जेक्ट, प्लस एक सब्जेक्ट कोई भी, जैसे कि आ, सिविल की मैं बताऊँ तो बीएमसी सबसे बड़ा सब्जेक्ट है, ठीक है, आरसीसी बड़ा सब्जेक्ट है, एफएम बड़ा सब्जेक्ट है, ठीक है। तो सर्वे, सर्वे, ट्रांसपोर्ट, तो आप कोई भी एक बड़ा सब्जेक्ट उठा लोगे, बड़ा सब्जेक्ट इन द सेंस कि जिसके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जा, जाते हैं, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ आपको, उसको थोरोली आपको देखना है। थोरोली मतलब आप पूरे नोट्स तो नहीं पढ़ पाओगे, लेकिन एक हो गया रफली और एक हो गया थोरोली, तो आपको थोरोली एक सब्जेक्ट डेली देखना है, ठीक है, और वो रिपीट करते रहना है पूरे वीक वीक पूरा वीक आपको रिपीट करना है। तो ये आपकी अप्रोच रहेगी जिनके पचपन मार्क्स से ज़्यादा हैं। अब जिनके पचपन मार्क्स से कम आ रहे हैं तो उनको ये वाली चीज़ तो नहीं करनी है, आपको थोरोली कुछ भी नहीं पढ़ना है। थोरोली आप पढ़ोगे तो वो पढ़ोगे sscje प्री के बाद। अभी आपको क्या करना है, अभी आपका लक्ष्य सिर्फ इतना है कि किसी भी तरह मैं एक सौ बीस मार्क्स ले आऊँ और मुझे प्री क्वालिफाई मैं कर लूँ, उसके बाद मेंस के लिए तो मैं जान लगा दूंगा और मेंस तो मैं क्वालिफाई कर लूँगा, ठीक है। वो मेहनत वाला खेल है, मैं आपको बता दूंगा मेंस की स्ट्रेटेजी भी, लेकिन अभी आपका सिर्फ इतना एम होना चाहिए कि किसी भी तरह आपको करके प्री क्वालिफाई करना है और उसके बाद मेंस तो दिन रात लग के हम मेहनत करके अपना मेंस क्वालिफाई कर लेंगे, क्योंकि मेंस के लिए भी आपको एटलीस्ट दो महीने तो मिल जाएंगे, ठीक है। तो अभी अपना एम सिर्फ इस बात पे रखो कि आपको किसी तरह, किसी तरह करके क्वालिफाई करना है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, फिर से टेक्निकल पैकेज अप्रोच यूज़ करोगे। टेक्निकल पैकेज में आपका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि sscje के पीवाईक्यू आपके हो जाएंगे, ठीक है। अब आपको पीवाईक्यू करते हुए ये अप्रोच ध्यान रखनी है वो चालीस परसेंट वाली, कि अगर किसी क्वेश्चन को चालीस परसेंट से ज़्यादा बच्चे सोल्व कर पाए हैं तो वो आपको आना चाहिए। इस तरह से आप देखोगे, अगर उससे कम है तो उसको छोड़ देना, बस उसका आंसर याद कर लेना। दूसरा, आप बीस इंपॉर्टेंट चैप्टर जो मैंने आपको बताए हैं सबसे पहले उनको करोगे। आपके मार्क्स पचपन से कम आ रहे हैं, इसका मतलब जो बीस इंपॉर्टेंट चैप्टर बताए हैं उनके भी क्वेश्चन आप गलत कर रहे हो, आप सिली मिस्टेक कर रहे हो, ठीक है। आपको फॉर्मूला याद नहीं हो पा रहा है, फॉर्मूला याद है तो आप उसका न्यूमेरिकल सॉल्व नहीं कर पा रहे हो। तो मतलब यहाँ पे जो है आपके चांसेस बहुत हैं, मतलब करेक्शन की गुंजाइश बहुत है, मतलब चीज़ें सही करने की गुंजाइश बहुत है। तो आप धीरे धीरे सब चीज़ों को सही करोगे तो आपके धीरे धीरे मार्क्स बढ़ जाएंगे। तो बीस इंपॉर्टेंट चैप्टर्स जो मैंने बताए हैं वो आपको कंप्लीट करने हैं। और तीसरा, आपको तीन सब्जेक्ट का रिवीजन करना है शॉर्ट नोट से, मतलब बस आपको कम चीज़ें समझ में भी आए कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको शॉर्ट नोट से या फिर हैंडबुक से एक बार देख लेना है पूरा पूरा सब्जेक्ट, ठीक है। ये आप पहले दिन नहीं देख पाओगे, बड़ा बड़ी दिक्कत होगी पहले दिन, लेकिन आप डेली इसकी आदत डालोगे कि तीन सब्जेक्ट भले ही मन करे या ना करे आपको देखना है, भले ही कुछ समझ में आए ना आए आपको देखने हैं तीन सब्जेक्ट, और फिर अगले दिन तीन सब्जेक्ट रिपीट कर देने हैं। अब इस चीज़ को आपने करने की आदत डाल दी तो बहुत बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आप 120 से ऊपर निकल जाओ या फिर आपका प्री होने के चांसेस बहुत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे अगर आप अग-, अभी अगले 20 दिन भी ये चीज़ कर लोगे, ठीक है। तो ये थी फुल टेस्ट का एनालिसिस और आपकी आगे की अप्रोच कैसे रहने वाली है। आगे चलते हैं तीसरे पार्ट पे वीडियो के। तीसरा पार्ट है पोल। मैंने एक पोल आप कंडक्ट कराया था जिसमें मैंने पूछा था कि आपको डेली वीडियो चाहिए स्केड्यूल की या फिर एक वीडियो में ही मैं 10 दिन का स्केड्यूल आपको बता दूं। तो उसके पोल का रिजल्ट जो है वो मैं बता, बता देता हूँ आपको। तो इस पोल को जब मैंने कंडक्ट कराया था 3 घंटे हो गए हैं उसके, अ, अभी तक, और 427 वोट्स आए हैं। 68% यानी कि 290 वोट्स इस चीज़ के फेवर में आए हैं कि आप एक ही वीडियो में 10 दिन का स्केड्यूल बता दो, और 137 वोट्स जो हैं वो आए हैं डेली वीडियोस के लिए। अब जैसा कि डेमोक्रेसी है तो दोनों की ही बात माननी पड़ेगी, क्योंकि डेमोक्रेसी भी क्या है, ये भी काफ़ी बड़ा शेयर है दोनों ही दोनों। तो जो ये वाले बच्चे हैं जो एक वीडियो में 10 दिन का स्केड्यूल चाहिए, मैं ये कल उन लोगों के लिए एक दिन में, मतलब एक वीडियो में 10 दिन का स्केड्यूल बता दूंगा। आप उसके अकॉर्डिंग अपनी प्रिपरेशन को आगे, आ, आगे बढ़ाना और सिलेक्शन लेना। अब ये जो बच्चे हैं 137 वोट्स हैं जिनके, ये चाहते हैं कि डेली मैं उन लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊं, ताकि डेली वो उस चीज़ को करते रहें। अब इसका मतलब एक ये भी है कि मैं जो डेली वर्क करता, वर्क आपको देता हूँ, आप डेली के डेली उसको परफॉर्म करते हो और उसको कंप्लीट करते हो। अगर आप ऐसा करते हो तो मैं आपको एक्सपेक्ट करूँगा कि आप वर्चुअल लाइब्रेरी में आएँ। वर्चुअल लाइब्रेरी में आने के बाद आप जो भी कंप्लीट करते हैं उसको वहाँ पे अपडेट करें, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा आपको कि जो आपको काम मिला बिल्कुल वही अपडेट करें, लेकिन एटलीस्ट इन लोगों से मैं, अ, एक्सपेक्ट करता हूँ कि आप वर्चुअल लाइब्रेरी में आके वहाँ पे ज्वाइन करें वर्चुअल लाइब्रेरी को, और अपना जो भी आप कंप्लीट करते हो काम उसको अपडेट करें वहाँ पे। इससे आपका भी प्रीवियस रिकॉर्ड आपके पास रहता है कि डेली आपने क्या किया, और जिस दिन, जैसे पहले दिन आपने अपडेट कर दिया, दूसरे दिन आपका नहीं, नहीं मन किया ना पढ़ने का, तब भी एक फोर्स होगी आपको जो डेराइव करेगी कि यार एक दिन मैंने अपडेट कर दिया, आज कुछ तो पढ़ के मैं अपडेट कर दूँ। ये चीज़ बहुत बड़ी ड्राइविंग फोर्स होती है, ठीक है। और कई बार सिर्फ इस चीज़ से बचने के लिए ही हम अपडेट नहीं करते कि एक दिन अपडेट कर दिया तो दूसरे दिन नहीं पढ़ाई करी तो नहीं अपडेट कर पाऊँगा, इसलिए पहले दिन भी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको इन सब चीज़ों से बचना है क्योंकि सिर्फ आपके पास 20 दिन बचे हैं अब, ठीक है, 20 दिन से भी कम दिन बचे हैं। और, अ, आपके SSC JE प्री के लिए, तो आपको सीरियस होना पड़ेगा। और ये मैंने स्ट्रेटेजी बता दी है, बिल्कुल इसी इसी एम के साथ आपको अभी चलना है कि बस किसी तरह मैं प्री क्वालिफाई कर लूँ, बस ये चीज़ आपको सोचनी है। दूसरे नंबर पे ये सोचना है कि प्री से कट ऑफ से कितने ज़्यादा मार्क्स आ जाएँ, वो एक सेकेंडरी थिंग है, लेकिन अभी आपको बस प्री क्वालिफाई करना है। अब चलते हैं चौथे पार्ट के ऊपर। हाँ, तो इसमें मैं क्या करूँगा, ठीक है, एक बार थोड़ा टाइम और हो जाए और मैं एक बार वोट्स देख लूँ, उसके अकॉर्डिंग मैं कल को डिसाइड करके आपके लिए वीडियो बना दूंगा, ठीक है। अब चौथा पार्ट पे आते हैं आप लोगों की क्वेरीज़ के ऊपर। पहला कमेंट है कि भैया मेरी क्वेरी का रिप्लाई दे दीजिए। तो आ, पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि आ, मेरे पास कमेंट्स बहुत सारे आते हैं। आप किसी एक वीडियो के ऊपर कमेंट करके अगली वीडियो में अगर आ, आप ये चीज़ लिखते हो तो मुझे नहीं पता चलेगा कि आपने क्वेश्चन क्या पूछा था। आपने अगर सिर्फ यहाँ पे ये डाल दिया कि भैया मेरी क्वेरी का रिप्लाई कर दीजिए, तो आप यहाँ पे अपना क्वेश्चन भी डाल दो ताकि मुझे यहीं के यहीं दिख जाए और मैं उसका रिप्लाई कर दूँ। आ, मेरा बिल्कुल ऐसा कोई मोटो नहीं है कि मैं किसी एक पर्टिकुलर पर्टिकुलर पर्सन की किसी क्वेरी का रिप्लाई नहीं कर रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। मेरे सामने जो भी क्वेरी आती है मैं उसका रिप्लाई कर देता हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ पे अपना क्वेश्चन डाल देना आज इस वीडियो के नीचे, तो मैं आपका क्वेरी का रिप्लाई कर दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपडेटेड क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, जिनके लिए डेटा क्रैम करना पड़ता है, ठीक है, उनको कैसे करें। तो पहली बात समझ लो कि सौ क्वेश्चन आपके पास आएंगे, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं, बिल्कुल मैं मान रहा हूँ इस चीज़ को। चलो समझते हैं इस चीज़ को थोड़ा डीप में कि मान लो सौ के सौ क्वेश्चन ऐसे आ गए, ठीक है, तो ये चीज़ समझ लेना कि बहुत कम बच्चे ही कर पाएंगे, आपके मार्क्स वैसे भी बढ़ जाएंगे। तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है इस चीज़ की कि अपडेटेड क्वेश्चन आए वो सबके लिए आएंगे, डेटा क्रैम क्रैम करने वाले क्वेश्चन आएंगे बहुत कम कर पाएंगे, ठीक है, क्योंकि एक तो updated question plus data cram दोनों का कॉम्बिनेशन ये हर किसी के पास नहीं होता। या तो कोई नए क्वेश्चन कर पाता है या फिर कोई फैक्ट्स लर्न कर पाता है। ये दोनों चीज़ें एक साथ करना एक जीनियस के लिए ही बात होती है। तो ये वैसे भी टफ क्वेश्चन में आ जाएगा और हर बच्चा नहीं कर पाएगा। आपको किस चीज़ का ध्यान रखना है, आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए रखना है कि आपके पी वाई क्यू जो भी हैं सब होने, मतलब आपने सब किए हुए होने चाहिए। अगर पी वाई क्यू आ गया तो वो आपको करना है वहाँ पे, वो गलत होने की कोई गुंजाइश नहीं है उसकी। दूसरा, पी वाई क्यू से रिलेटेड कोई कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन आ गया तो भी आपको वहाँ पे वो सही करना है। तीसरा, हाँ, आप ये जैसे कह रहे हो कि आपसे ये क्वेश्चन नहीं हो पाते हैं, तो अब यहाँ पे देखो कि ये जो क्वेश्चन है, मान लो पर्टिकुलर सिक्सटी सेवेंथ क्वेश्चन ऐसा था जिसमें अपडेटेड क्वेश्चन था और जिसमें आपको डेटा क्रैम करने की ज़रूरत थी, तो ये सिक्सटी सेवन क्वेश्चन का जो आप टेक्स्ट बुक में देते हो तो ऊपर ये भी लिखा आता है कितने बच्चे इसको सोल्व कर पाए। अगर आप देख रहे हो कि सिर्फ पाँच परसेंट ही बच्चे इसको सोल्व कर पाए तो इसकी टेंशन मत लो। अगर ऐसा है कि सिक्सटी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट बच्चे इस क्वेश्चन को सोल्व कर पाए तो ये समझ लेना कि कहीं कमी आपकी प्रिपरेशन में रही है। अगर सत्तर परसेंट बच्चे सोल्व कर पा रहे हैं तो मतलब ये बिल्कुल एवरेज क्वेश्चन है, ये हर बच्चे को आना चाहिए था, ये आपको भी आना चाहिए था। तो आप ऐसे करके डिसाइड कर सकते हो कि कौन से क्वेश्चन को आपको छोड़ना है और कौन से क्वेश्चन की डेप्थ में आपको जाना है, ठीक है। तो I hope मैंने आपको सब कुछ आ, मतलब आपका आंसर दे दिया।
ठीक है। तो पी वाई क्यू आपको पूरा करके रखना है, पी वाई क्यू से रिलेटेड कॉन्सेप्ट आपको क्लियर करके रखने हैं। और तीसरा, आप यहाँ से आइडिया लगा सकते हो कि कौन सा क्वेश्चन आपको समझना है, कौन सा क्वेश्चन नया आपको सीखना है और कौन सा क्वेश्चन आपको अभी के लिए छोड़ देना है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आप, आपने ये जो व्यूअर हैं, आपने 10 मॉक टेस्ट दे दिए हैं, फिर भी आपके 97 मार्क्स से ऊपर नहीं बढ़ रहे हैं। तो इसका सॉल्यूशन मैंने भी FULL TEST ANALYSIS में बता दिया है कि अगर जो आपके इतने मार्क्स आ रहे हैं तो आपको किस अप्रोच का यूज़ करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है, मेरे ओपिनियन में, तो आप उसको अप्रोच को यूज़ कर सकते हो। प्लस देखो, और आपने ये भी बताया कि टेक्स्ट बुक के जो मॉक हैं वो काफ़ी हार्ड हैं, तो बिल्कुल सही बात है। तो यहाँ पे आप मार्क्स की जगह ना एक बार रैंक देख लो कि आपकी रैंक कितनी आ रही है। अगर रैंक आपके अकॉर्डिंग आपकी सही आ रही है, ठीक है, जैसे अगर 97 मार्क्स पे आप टॉप 100 में आ रहे हो तो कोई गलत बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि 120 मार्क्स ही लाने हैं आपको बहुत टफेस्ट पेपर में भी, ठीक है, ये चीज़ नहीं सोचनी है। आप रैंक से भी एनालाइज कर सकते हो, मार्क्स और रैंक दोनों चीज़ों को देखो। और जैसे कि टेक्स्ट बुक है, बहुत बच्चे देते हैं, तो एक एवरेज लगभग आपको पता चल जाता है इस चीज़ का, ठीक है। आपकी रैंक अगर जो अच्छी आ रही है, ठीक है, तो आप आ, मतलब ऐसे अगर जो आप मुझसे पूछोगे कि कितनी रैंक आनी चाहिए कि सिलेक्शन हो जाए, ऐसा कुछ मेरे पास डेटा नहीं है तो मैं नहीं बता पाऊँगा, लेकिन हाँ आपको खुद पता चल जाएगा, ठीक है, कि आप फिफ्टी परसेंट बच्चों से भी ज़्यादा आपकी ख़राब रैंक आ रही है तो वहाँ पे दिक्कत है, ठीक है, 97 मार्क्स पे। तो कितने मार्क्स पे क्या करना है ये मैं आपको बता चुका हूँ। प्लस रैंक के मार्क्स के साथ साथ रैंक एनालिसिस आपका ज़रूरी है। और तीसरा जो मैंने आपको बताया था वो चालीस परसेंट वाला, कि आप एक एक क्वेश्चन को एनालाइज करो, ठीक है। अगर ऐसे क्वेश्चन भी आपके गलत हुए हैं जो सत्तर परसेंट बच्चे सही कर रहे हैं, अस्सी परसेंट बच्चे सही कर रहे हैं, तो वहाँ पे उन क्वेश्चन को आपको सही करना है, उन क्वेश्चन को अभी के अभी उनको करेक्ट करो, ठीक है। तो इससे अपने आप आपके मार्क्स बढ़ेंगे। जैसे आपके 97 मार्क्स हैं, पाँच क्वेश्चन आपने ऐसे गलत कर रखे हैं जो 90 परसेंट बच्चों ने सही किए थे। अगर ऐसा है तो ये जो पाँच क्वेश्चन है आपके ऐड होने वाले थे, ये 90 परसेंट बच्चे सही कर पाए क्योंकि वो बिल्कुल बिलो एवरेज क्वेश्चन था, वो आपको आना चाहिए था, आपको नहीं आता है, इसलिए आपके मार्क्स कम आए हैं, तो उनको करेक्ट करो, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। अच्छा, एक बच्चे की क्वेरी थी कि उन्होंने जो है अपनी स्पेक्स के साथ जो फ़ोटो है फॉर्म के अंदर अपडेट की है, ठीक है, अपलोड की है, और फिर जब एडिट करने का ऑप्शन आया था तब भी उनके अंदर मतलब अवेयर नहीं थे वो, और उन्होंने करेक्ट नहीं किया उसको। तो ये चीज़ समझो कि आज 25 तारीख है, 25 से 31 6 दिन और 14, ठीक है, करीब 20 दिन है अभी, ठीक है। अगले 10 दिन के अंदर आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, ठीक है। तो पहली चीज़ तो आपका अगले 10 दिन बाद आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा, वैसे आपको पता चल जाएगा। दूसरी बात, थोड़ा लीनियंट है SSC. हाँ ये बात सही है कि उन्होंने जो आपका नोटिफिकेशन था उसमें लिखा हुआ था कि आपको स्पेक्स के साथ फ़ोटो नहीं अपलोड करनी है, वो बात सही है। तो रिजेक्ट होने के फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है कि एक्सेप्ट हो जाए, ठीक है। अब ये समझो कि क्या आप दस दिन तक अब पढ़ाई नहीं करोगे, छोड़ दोगे दस दिन तो पढ़ाई? अभी बिल्कुल इस हिसाब से पढ़ाई करो। देखो दस दिन बाद तो आपको पता हो जा चल जाना है, तो अभी बिल्कुल जान लगा के पढ़ाई करो अपनी इसी तरह से कि आपका एडमिट कार्ड आने वाला है, ठीक है। एडमिट कार्ड अगर आ गया दस दिन बाद और आपने दस दिन बिल्कुल जीरो कर दिए, तो आगे एडमिट कार्ड आने का फ़ायदा भी क्या हुआ? तब तो फिर आपने पढ़ाई छोड़ दी थी, दस दिन बाद आप आ, उसको आ, मतलब प्रिपरेशन को पकड़ने में ही टाइम वेस्ट कर दोगे, ठीक है। फिर यहाँ से आप अगर जो पढ़ाई स्टार्ट करोगे, यहाँ बिल्कुल छोड़ दोगे, एक एक दो दो घंटा ही पढ़ पाओगे डेली, ठीक है। तो उस एडमिट कार्ड आने का भी क्या मतलब हुआ, ठीक है। तो पढ़ाई को कंटिन्यूस रखो, और ये बात है कि पढ़ाई को कंटिन्यूस आपको रखना है आपका सिलेक्शन तक, अभी होए बाद में होए, अगर आपने पढ़ाई कंटिन्यूस की है अपनी, ठीक है, कंसिस्टेंटली की है, तो आपका सिलेक्शन हो जाना है। ये पिछले पचासी दिन से मैं जो आपको डेली स्केड्यूल दे रहा हूँ, वो उसका जो पर्पज़ है वो यही है कि बस किसी तरह आपके अंदर पढ़ाई की कंसिस्टेंसी आ जाए। मैं आपको कुछ टेक्निकल नॉलेज नहीं दे रहा हूँ, मैं बस आपको ये दिमाग में घुसाना चाहता हूँ आपके कि सिर्फ एक चीज़ है, कंसिस्टेंसी। अगर इसको आपने पकड़ ली तो आप दुनिया का कोई भी पेपर हिला सकते हो, सॉल्व कर सकते हो, उसको आप सिलेक्शन ले सकते हो उसके अंदर, अगर आपके अंदर कंसिस्टेंसी है। हाँ, थोड़ा टाइम लग सकता है, ठीक है। आप ये चीज़ समझो कि मान लो आज 25 अक्टूबर 2022 है, ठीक है, आप 25 अक्टूबर 2024 25 तक भी आईएएस ऑफिसर बन जाते हो, क्या कुछ गलत है? क्या कुछ गलत नहीं है। अगर आप तीन साल बाद भी आईएएस ऑफिसर बन जाते हो, ईएससी क्रैक कर सकते हो, आईएएस ऑफिसर बन जाते हो, GATE में फर्स्ट रैंक आ जाती है, कुछ गलत नहीं है। तीन साल इतने बड़े नहीं है, आगे की पचास साल साठ साल की उम्र है आपकी आगे। और अगर आप इस तीन साल को ये सोच रहे हो कि तीन साल तक, अगर आपने तीन साल तक कंसिस्टेंटली पढ़ाई की है तभी हो पाएगा ये, नहीं तो अगले दस साल भी ऐसे ही करते रहोगे ना, कुछ नहीं होने वाला है। तो सिर्फ एक चीज़ दिमाग में घुसाना चाहता हूँ मैं आपके कि कंसिस्टेंटली पढ़ाई करोगे तो आज नहीं तो कल सिलेक्शन हो जाना है, और कंसिस्टेंटली पढ़ाई नहीं करोगे तो फिर पढ़ाई छोड़ दो, कंपटीशन से बिल्कुल बाहर हो जाओ। यहाँ पे ये डिपेंड नहीं करता है कौन कितना जीनियस है, कौन क्या है, कौन नहीं है। जीनियस हुआ पढ़ाई करेगा तुरंत निकल जाएगा सिलेक्शन, जीनियस नहीं हुआ एक साल लगा देगा, दो साल लगा देगा, लेकिन सिलेक्शन हो जाएगा अगर उसने पढ़ाई की है तो, कंसिस्टेंटली पढ़ाई की है, ठीक है, ईमानदारी से पढ़ाई की है, ठीक है। आप चले जाते हो लाइब्रेरी में बैठे रहते हो चौबीस मतलब दस दस घंटे की सीटिंग लेके आ रहे हो, लेकिन पढ़ दो घंटे भी नहीं रहे हो वहाँ पे, क्या फ़ायदा है उस चीज़ का? तो इस चीज़ को समझो, इस चीज़ को आज नहीं तो कल सिलेक्शन हो जाना है आपका अगर कंसिस्टेंटली पढ़ाई करोगे। आज अगर जो आप कुछ नहीं हो, एक साल बाद क्या दो साल बाद भी एक बड़ी पोस्ट पे आप पहुंच जाते हो, तो पीछे का आपका जितना भी सफ़र था ना, ये सिलेक्शन में, ये आपके कंपटीशन में वो कोई याद नहीं रखेगा। आपकी जो आगे की लाइफ होगी ना वो हो जाएगी ग्लैमरस, बिल्कुल मज़ेदार। तो इस लाइफ के लिए पढ़ाई करो। लेकिन अगर आप अभी ये दस साल भी पाँच साल बस ऐसे ही कि हम कंपटीशन है, मैं तैयारी कर रहे हैं, नाम की तैयारी कर रहे हो ना, तो फिर तो वो अपने पाँच साल बर्बाद करने से अच्छा है कोई प्राइवेट वगैरह जॉब ले लो। इतनी सी बात है, सिंपल। आगे बढ़ते हैं। हाँ, तो वो स्पेक्स वाले बच्चे के लिए आंसर यही है कि आप अगले दस दिन भी अच्छे से पढ़ाई करो, ठीक है। एडमिट कार्ड आ जाए तो आगे उसको कंटिन्यू करना, और नहीं आए तो फिर आप जो अपनी अप्रोच है ना उसको चेंज करके इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स को कंप्लीट करने की कोशिश करना, क्योंकि अगले sscje, देखो ये मैंने तीन महीने की स्ट्रेटेजी आपको बताई थी और इसके अंदर थोड़ा लूप यही लूप होल यही था कि मैं आपको पी वाई क्यू से कॉन्सेप्ट के लिए बोल रहा था, और इसका कारण भी ये था कि ये इतना कम टाइम है कि अगर आप एक एक सब्जेक्ट को पूरा कंप्लीट करने चलते तो आपके कुछ भी नंबर नहीं आने वाले थे, इसलिए मैंने आपको ये अप्रोच बताई। लेकिन अगर जो आपको छः महीने सात महीने हैं आपके पास, तो आप इंडिविजुअल चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ाई करके तब सिलेक्शन निकाल सकते हो, ठीक है। तो अगर जो आप अभी इसी को ही एम कर रहे हो, इसी एग्जाम को, तो आपको यही अप्रोच यूज़ करनी है जो मैं बता रहा हूँ। इंडिविजुअल चैप्टर्स पे मत जाना, इंडिविजुअल सब्जेक्ट पे मत जाना। लेकिन अगर आपका एडमिट कार्ड नहीं आता है और आपको दो हज़ार तेईस की तैयारी स्टार्ट करनी है तो फिर आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स पे जाना, लेकिन अभी एडमिट कार्ड तक का वेट कर लेना। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी ऐसे क्वेश्चन हैं जिसके अंदर आई एस मास्टर और टेक्स्ट बुक में अलग अलग आंसर दे रखे हैं, किसको प्रेफरेंस दूँ। अब मैं आपको बताऊं तो ये काफ़ी क्वेश्चन नहीं है, ये एक परसेंट भी क्वेश्चन ऐसे नहीं है। मैं थोड़ा सा आपको बस ये कहना चाहूँगा कि ये point zero zero one percent question के लिए ना बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करो, टाइम ख़राब मत करो। क्वेश्चन को लिख लो कहीं पे, फिर छोड़ दो, बाद के लिए छोड़ दो। ऐसा ना करो कि उसको रिसर्च कर रहे हो, दस जगह पे रिसर्च कर रहे हो, इतने क्वेश्चन है आपके पास पढ़ने के लिए, उनको कंप्लीट कर लो पहले, ठीक है। दूसरा, एक्सप्लेनेशन देखो, एक्सप्लेनेशन जिसकी ज़्यादा सही लगे आपको, जिसने कोडल प्रोविज़न के अकॉर्डिंग दे रखा है, ये सब चीज़ें दे रखी हैं, तो उसको मान लो, ठीक है। नहीं तो बिल्कुल उस क्वेश्चन को छोड़ के अगले क्वेश्चन पे बढ़ो। ये बहुत क्वेश्चन नहीं है, ये बहुत कम क्वेश्चन है, point zero zero one percent question है जिनके एम्बिगुअस आंसर होते हैं, और वो ऐसे भी होते हैं कि दोनों ही सही हो सकते हैं या दोनों गलत, मतलब कोई एक भी सही हो सकता है, कौन ज़्यादा सही है इसके ऊपर बात होती है, ठीक है। तो अभी ऐसे क्वेश्चन को बिल्कुल छोड़ दो। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एई की प्रिपरेशन जो मेरी थी उसको मैं शेयर करूं। तो अगर मैं अपनी प्रिपरेशन की बात करूं तो एई और जेई ऐसा कुछ मैंने सोच के नहीं प्रिपरेशन स्टार्ट की थी। मैंने, क्योंकि मेरे पास अच्छा खासा टाइम था, मैंने सभी नोट्स को, सभी बुक्स को थोरोली पढ़ा था, ठीक है। उसके बाद ही मेरा टेक्निकल इतना स्ट्रॉन्ग हो पाया है। अगर आपके पास पूरे छः से सात महीने हैं एग्ज़ाम के लिए, तो मैं चाह मैं चाहूँगा कि आप पहले तो एक बेस्ट नोट्स खरीद लो। पहली बात तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कोई एक अच्छी कोचिंग ज्वाइन करके उसके अंदर उसके करिकुलम के हिसाब से आप अपनी तैयारी स्टार्ट करो, क्योंकि वहाँ पे आपको गाइडेंस मिलती रहती है। उसके साथ आप पढ़ाई करते रहोगे, सेल्फ स्टडी अच्छे से करते रहोगे तो सिलेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। लेकिन अगर आपके पास रिसोर्सेज नहीं है तो आप क्या करो, पहले तो नोट्स मैंने भी अपलोड किए हुए हैं अपने ग्रुप के ऊपर, वहाँ से ले सकते हो आप फ्री में। नहीं तो नोट्स फिजिकल कॉपी में आपके पास होने चाहिए, PREVIOUSYEAR आपके पास होने चाहिए। बड़े बड़े सब्जेक्ट्स जो किसी जिस सब्जेक्ट जिस भी पेपर की आप तैयारी कर रहे हो उसमें सबसे ज़्यादा पूछा जाता है, उस सब्जेक्ट को उठा लो और तैयारी स्टार्ट करो अपनी, ठीक है। पूरा सब्जेक्ट आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके आप श्योर होंगे कि आप टॉपर बन सकते हो किसी ए ई जे ई एग्ज़ाम में, ठीक है। अगर आपका पूरा टाइम आपके पास है तो इस तरह से अप्रोच यूज़ कर सकते हो। अगर नहीं है आपके पास टाइम, जैसे sscje की मैंने आपको अप्रोच बताई थी, उसमें फिर पी वाई क्यू से आपको कॉन्सेप्ट पे जाना पड़ेगा अगर आपके पास एक दो तीन महीने हैं तो, ठीक है। और हाँ, अगर ए ई की प्रिपरेशन कर रहे हो तो वाई सी टी जरूर कर लेना। वाई सी टी की बुक बिल्कुल रामबाण है, इसका हर एक question Y C T A Y C T A है क्या चीज़ कि पूरे देश के अंदर जितने भी ए ई के पेपर हुए हैं सारे सारे PREVIOUSYEAR हैं, वहीं से तो उठ के आएंगे क्वेश्चन, और वही क्वेश्चन आप याद कर लोगे, वही क्वेश्चन सेम टू सेम आ जाएगा, टिक कर दोगे, ये है इसका, ठीक है। मैंने भी करी थी तब मेरे मार्क्स आते हैं इतने अच्छे क्योंकि मैंने ये बुक करी थी। जेई के लिए sscje की I S master की बुक बहुत बढ़िया है civilengineering के लिए, उसको आप कर सकते हो। सो वीडियो बहुत लंबी हो गई है और मैंने I hope मैंने लगभग सभी को क्वेश्चन के आ, आपको सेटिस्फैक्ट्री आंसर दिए हैं। फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। So that's all for this video. Happy Diwali, thank you.